नमस्कार दोस्तों, आज फिर से हाजिर हूँ एक बहुत ही छोटा सा वीडियो आपके साथ शेयर करने के लिए। सीज़न सकुलेंट का आ रहा है और मैं भी कुछ सकुलेंट ग्रो कर रहा हूँ। ये सकुलेंट दिखने में तो बहुत अच्छे लगते हैं, बट इसको ग्रो करना बहुत ही मुश्किल है। इसको ग्रो करना इसलिए मुश्किल है क्योंकि ये प्लांट्स को भी हम नॉर्मल प्लांट की तरह ट्रीट करते हैं और वही सॉइल के अंदर इसको ग्रो करते हैं। तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि मैं अपने सकुलेंट को कौन सी सॉइल के अंदर पॉट करता हूँ। तो ये मेरी सॉइल है जो वेल ड्रेन भी है और इसके अंदर थोड़ा न्यूट्रिशंस भी है। सिर्फ 10 टू 15% मैंने लीफ मोल्ड कंपोस्ट यूज़ किया हुआ है, बाकी की जो सारी चीज़ें यूज़ की है वो मोटे कंकड़ है। नदी की रेत के छोटे कंकड़ मैंने यूज़ किए हुए हैं। बारीक वाली जो है सैंड मैंने छान ली है, उसके अंदर थोड़ा फंजीसाइड ऐड किया है, थोड़े बड़े कंकड़ भी यूज़ किए हुए हैं और इसके अंदर मैंने थोड़े से लेका क्रश यूज़ किए हुए हैं, जो लेका बॉल्स आते हैं उसका क्रश भी यूज़ किया हुआ है। यानी मोटा मोटा देखें तो 80% मेरी जो सॉइल है वो कंकर से भरी है और सिर्फ 20% मैंने लीफ मोल्ड कंपोस्ट लिया हुआ है, 15 से 20% ही कंपोस्ट लिया हुआ है। इसमें हम पानी देंगे तो पानी एकदम ही थोड़ा सा मॉइस्चर रिटेन करने के बाद सारा निकल जाएगा और यही सॉइल चाहिए हमारे सकुलेंट को अच्छे से ग्रो करने के लिए। तो आप भी ऐसी सॉइल के अंदर अपने सकुलेंट ग्रो कीजिए और मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपके सकुलेंट कैसे ग्रो करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।